हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बेसन का बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही इफ़ेक्टिव सा फेस पैक। बेसन हम कई सालों से यूज़ करते आ रहे हैं क्योंकि ये एक ऐसी मैजिकल इंग्रेडिएंट है जो कि ऑल इन वन होती है। ये ऑल स्किन टाइप के लिए सूटेबल होती है, चाहे आपकी स्किन एक्ने प्रोन है, ऑयली है या ड्राई है। लेकिन फिर भी जिन लोगों को बेसन सूट नहीं करता वो इसकी जगह पे मसूर दाल को यूज़ कर सकते हैं। जो मसूर दाल होती है उसका पेस्ट आप बना लें और उसको आप एज अ बेसन यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए आप वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इस फेस पैक को हमें कैसे रेडी करना है। सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक चम्मच बेसन। जो बेसन होती है, अगर आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा you know acne आती रहती हैं, पिंपल्स होते रहते हैं, तो ये उसको बिल्कुल ख़त्म कर देता है। बेसन के बाद यहाँ पर आधा चम्मच मैंने चंदन का पाउडर लिया है। चंदन का पाउडर भी आपकी स्किन को क्लीन एंड क्लियर बनाने में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम दूध से यहाँ पर अपना ये पेस्ट रेडी कर रहे हैं। आप इसके जगह पे कुछ भी ऐड कर सकते हैं, सिर्फ पानी से भी इसको बना सकते हैं। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हमारा ये पेस्ट रेडी है। अब अगर आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा एक्ने या उनके स्कार्स हैं तो आप इसमें चुटकी भर हल्दी मिला सकते हैं, पिंच ऑफ टर्मरिक। आप नॉर्मल किचन हल्दी भी ले सकते हैं और अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी है तो फिर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो मेरे पास ये किचन हल्दी है तो वही मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। बहुत ही थोड़ा सा लेना है, अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद ये यूज़ करने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगी। गाइस, बेसन का फेस पैक काफ़ी पुराना है और काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। ये कभी भी you know ऐसा नहीं होगा कि ये इसको लोग यूज़ करना बंद कर देंगे। ये जितना भी पुराना हो जाए ये उतना ही इफ़ेक्टिव रहेगा कभी भी। तो आप बेसन का फेस पैक अगर वीक में दो से तीन बार यूज़ करते हैं तो आपकी स्किन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। स्किन बिल्कुल क्लीन एंड क्लियर बनी रहेगी, बिल्कुल उस पर कोई एक्ने, एक्ने स्कार्स कुछ भी, यहाँ तक कि आपके डार्क सर्कल है ना, उनको भी ये लाइटन अप कर देता है। तो ये उतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। सो ये हमारा फेस पैक बिल्कुल रेडी है। आप इसको अप्लाई करके जब तक ये अच्छे से ड्राई ना हो जाए तब तक रहने दीजिए और उसके बाद अपने फेस को वॉश कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.